मैं कशिश और स्वागत है आपका Next nine Life में। यहाँ पर jacqueline fernandez और sukesh chandrashekhar की प्राइवेट फोटोज लीक हो चुकी है। जी हाँ, इनका मामला तो वैसे काफी समय से चल ही रहा था, लेकिन अब इनकी प्राइवेट फोटोज लीक हो चुकी है, जिसमें लगातार jacqueline fernandez लोगों से रिक्वेस्ट करती हुई दिखाई दे रही है कि आप लोग मेरा साथ दें और मेरी प्राइवेट फोटोज को लीक ना करें, क्योंकि मैं भी मुसीबत में हूँ, मेरे साथ भी छल कपट किया गया है, मैं कुछ भी अपनी मर्जी से नहीं करना चाहती थी, ये सारी साजिश थी। लेकिन आपको बता दें कि sukesh chandrashekhar इस वक्त जेल में है और जेल में बैठे बैठे ही वो काफी ज्यादा खेल खेलते हुए नजर आ रहे हैं और उनकी ये जो स्ट्रैटेजी है, जो ठग का तरीका है, वो इतना ज्यादा वायरल हो रहा है कि लगता है कि आने वाले समय पर इन सारी स्ट्रैटेजीज और इन सारी चालाकियों पर फिल्म बनती हुई भी दिखाई देगी और लगता है कि इंडस्ट्री में इस पर फिल्म बनाने के लिए मारामारी शुरू हो जाएगी, क्योंकि इन्होंने जो तरीके आजमाए हैं वो काफी ही हैरान कर देने वाले हैं। कभी किसी के साथ, कभी किसी के साथ। यहाँ पर नोरा फतेही का नाम भी जुड़ा था और jacqueline fernandez का नाम भी जुड़ा था, लेकिन आखिरकार ये पूरा मामला क्या है ये आपको बताते हैं।
फिर आपको बता देते हैं कि jacqueline fernandez और sukesh chandrashekhar के बीच में आखिरकार क्या रिलेशन था। बॉलीवुड एक्ट्रेस jacqueline fernandez की बीते दिनों ठग sukesh chandrashekhar के साथ अफेयर को लेकर चर्चा में है। यहां तक कि उनके सोशल मीडिया पर एक तस्वीर भी वायरल हुई थी। तस्वीर में sukesh chandrashekhar किस करते नजर आए थे। वह तस्वीर में jacqueline fernandez के गले पर लव बाइट भी नजर आई थी। इस तस्वीर के वायरल होने के बाद jacqueline ने सोशल मीडिया पर अपना स्टेटमेंट रिलीज़ किया है। jacqueline ने अपने आधिकारिक इंस्टाग्राम अकाउंट पर बयान रिलीज़ किया है। एक्ट्रेस ने लिखा, इस देश में लोगों ने मुझे हमेशा प्यार और इज्जत दी है। इसमें मेरे मीडिया के दोस्त भी शामिल हैं जिनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है। मैं इस वक्त मुश्किल दौर से गुजर रही हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है कि मेरे दोस्त और फैंस मेरे साथ हैं। मैं अपने सभी मीडिया दोस्तों से भी गुजारिश करना चाहती हूँ कि मेरी कोई भी तस्वीर इस तरह से सर्कुलेट ना करे, क्योंकि इससे मेरा निजता प्रभावित होता है। आप अपने किसी परिवार वाले या फिर करीबी के साथ भी ऐसा नहीं करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप ऐसा नहीं करेंगे। इंसान इंसाफ में विश्वास है और उम्मीद है कि मुझे भी मिलेगा। शुक्रिया। दरअसल jacqueline के साथ ठग sukesh chandrashekhar के साथ प्राइवेट तस्वीर लीक हुई थी। इस तस्वीर में सुकेश jacqueline को किस करते हुए नजर आए थे। इसके साथ ही jacqueline के गर्दन पर लव बाइट साफ नजर आया था। तस्वीर में एक्ट्रेस प्रिंटेड टॉप पहने हुई थी। जी हां, बता दें कि इससे पहले jacqueline और सुकेश की तस्वीर वायरल हुई थी। तस्वीर में jacqueline और सुकेश की मिरर सेल्फी वायरल हुई थी। तस्वीर में jacqueline को किस करते हुए jacqueline दिखाई दी थी। हालांकि jacqueline सुकेश से अपने अफेयर की खबरों की बातें नकार चुकी है। jacqueline ने ईडी को दिए अपने बयान में खुलासा किया है कि सुकेश उनके पीछे पागल हो गया था। उनसे बात करने और मिलने के लिए वो दिसंबर दो हज़ार बीस से पीछे पड़ा हुआ था। वो लगातार jacqueline को जेल के अंदर से फ़ोन कर रहा था, लेकिन jacqueline ने कभी उसके फ़ोन का जवाब नहीं दिया। इसके बाद फरवरी दो हज़ार इक्कीस में उनके मेकअप आर्टिस्ट शान मुट्ठिल के पास किसी ने फ़ोन करके अपने आप को सरकारी अधिकारी बताया और कहा कि jacqueline को मिस्टर शेखर रतन वेला से ज़रूर मिलना चाहिए, वो बहुत खास व्यक्ति हैं। सुकेश ने jacqueline को सुरेश तपोरिया नाम के शख्स के ज़रिए एस पुलाएला नाम का एक महंगा घोड़ा, गुच्ची और शनैल के तीन डिज़ाइनर बैग, गुच्ची के दो gym outfit, Louis Vuitton shoes का एक जोड़ा, दो जोड़ी हीरे के कान के बालियां, ब्रेसलेट, मल्टी कलर के पत्थर, दो हैमेज ब्रेसलेट दिए थे। jacqueline ने ईडी को दिए अपने बयान में बताया कि सुकेश ने उनको मिनी कपूर की एक गाड़ी भी गिफ्ट की थी, जिसे उन्होंने वापस कर दिया था। लेकिन फिर भी jacqueline fernandez ने कहा कि पहले ही ठग sukesh chandrashekhar और उससे जुड़े दो सौ करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग केस की वजह से सुर्खियों में थी, लेकिन आज उनकी एक और प्राइवेट फ़ोटो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद वो फिर चर्चा में आ गई है। इस फोटो में सुकेश उन्हें किस कर रहे हैं और उनके गले पर लव बाइट भी साफ दिखाई दे रही है। फोटो वायरल होते ही एक्ट्रेस ट्विटर पर ट्रेंड होने लगी और उनको लेकर तमाम तरह की बातें की जा रही है। इसके बाद अब एक्ट्रेस ने इंस्टाग्राम पर हाथ जोड़ते हुए एक पोस्ट शेयर किया और अपील की है कि उनके प्राइवेट फ़ोटोज़ को सर्कुलेट ना करें, वो इस समय बुरे दौर से गुजर रही हैं। jacqueline fernandez ने अपने पोस्ट में लिखा है कि इस देश और यहाँ के लोगों ने हमेशा प्यार और सम्मान दिया है। इनमें उनके मीडिया के कुछ दोस्त शामिल हैं जिनसे उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिला है और वो बुरे वक्त से गुजर रही है, तो लोग फ्रेंड्स उनकी ज़्यादा रिक्वेस्ट जो कर रहे हैं वो सर्कुलेट ना करें, उनके प्राइवेट फ़ोटोज़, उनके प्राइवेसी में दखल ना दें। आप अपने करीबियों के साथ भी ऐसा नहीं करेंगे। उम्मीद है कि मुझे जल्द ही न्याय मिलेगा। बता दें कि jacqueline ने हमेशा से कहा है कि उनका सुकेश के साथ कोई रिश्ता नहीं रहा है, बल्कि वो खुद उसका शिकार हुई है। लेकिन उन दोनों की पहले भी कई प्राइवेट फ़ोटो सामने आ चुकी है और अब एक और फ़ोटो वायरल हुई है जिसमें कुछ और ही कहानी बयां हो रही है। jacqueline ने ईडी को अपना बयान दिया था जिसमें कहा था कि वो दो हज़ार सत्रह में सुकेश से संपर्क में थी। उसने अपना परिचय दिवंगत जयललिता के परिवार से बताया था और वह कहा था कि वह सन टीवी का मालिक है। बता दें कि सुकेश ने jacqueline को करोड़ों के गिफ्ट्स दिए हैं। jacqueline के अलावा सुकेश ने नोरा फतेही को भी महंगे महंगे तोहफे दिए हैं। सुकेश ने इन दिनों अभिनेत्रियों के अलावा श्रद्धा कपूर, शिल्पा शेट्टी के साथ संबंध होने का खुलासा किया था। ये भी बताया था कि वो हरमन बावेजा की अगली फिल्म को को प्रोड्यूस करने वाले हैं। लेकिन फिर भी दो सौ करोड़ रुपए की ठगी का आरोपी sukesh chandrashekhar कोई आम ठग नहीं है। तिहाड़ जेल के भीतर रहते हुए उसने रैनबैक्सी के पूर्व मालिक शिविंदर सिंह की पत्नी को जाल में फंसा लिया। सुकेश ने उनको यकीन दिलाया कि वह गृह मंत्रालय का बड़े अधिकारी है और उनके पति की जमानत करा देगा। अदिति सिंह को उस पर यकीन हो गया और उन्हें जैसा कहा वैसा पेमेंट कर दिया। फ़ोन के दूसरी तरफ बैठा कोई ठग है, इसका एहसास उन्हें महीनों बाद चला। पूरी कहानी में इतने ट्विस्ट है कि इस पर फिल्म बनाने को लेकर बॉलीवुड में महामारी हो सकती है। सुकेश वही ठग है जिसके साथ वित्तीय लेन देन के चलते अभिनेत्री jacqueline fernandez और नोरा फतेही के पिछले दिनों पूछताछ हुई थी। कभी रैनबैक्सी जैसी कंपनी का मालिक रहा कारोबारी जेल में है। जमानत की कोशिश में लगी उनकी पत्नी घंटों फोन पर किसी से पेमेंट की बात करती रहती है। उसे यकीन हो चला है कि वह भारत सरकार के बड़े अधिकारियों से बात कर रही है, यहाँ तक कि गृह सचिव से भी। वह गृह मंत्री से मुलाकात कराने को कहती है। उधर से फ़ोन पर मौजूद शख्स कहता है कि अगर वह कोऑपरेट करेगी तो वो भी होगा। वह उन पैसों की बात करती है जिनसे कुछ हासिल नहीं हुआ। वह पार्टी फंड में दिए गए पैसों की बात करती है। उस महिला को यह एहसास होने में महीनों लग जाते हैं कि जिस शख्स से वह बात कर रही है वह कोई अधिकारी नहीं बल्कि एक आला दर्जे का ठग है। इस वक्त तक करोड़ों रुपए की ठगी हो चुकी थी। ई डी ने अदिति सिंह को जुलाई में अलर्ट किया। उसके बाद उन्होंने चैट्स को रिकॉर्ड करना शुरू किया। फिर उन्होंने वह रिकॉर्डिंग्स ई डी को दी और दिल्ली पुलिस में दो सौ करोड़ रुपए की रंगदारी और ठगी का केस दर्ज कराया। ई डी ने दिल्ली की एक अदालत के सामने कुल चौरासी रिकॉर्डिंग्स पेश की। sukesh chandrashekhar दो हज़ार सत्रह से जेल में है, मगर जेल के भीतर से ही इतनी बड़ी ठगी को अंजाम दिया है। जिन अधिकारियों का नाम लेकर सुकेश ने अदिति को ठगा, अभी तक उनमें से किसी ने शिकायत दर्ज नहीं कराई है। चंद्रशेखर ने jacqueline fernandez से दोस्ती करने के लिए गृह मंत्री अमित शाह का नंबर एक स्पूफ किया था। ई डी ने कहा, sukesh chandrashekhar ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के कार्यालय नंबर को स्पूफ करके फ़ोन किया। उसने यह दावा किया कि वह तमिलनाडु की दिवंगत मुख्यमंत्री जयललिता के राजनीतिक परिवार से है। एजेंसी ने इस साल दो बार छत्तीस वर्षीय फर्नांडिस का बयान दर्ज किया, जिसमें उन्होंने कहा कि चंद्रशेखर ने खुद का परिचय शेखर रतन वेला के रूप में दिया था। ई डी की चार्जशीट के मुताबिक sukesh chandrashekhar ने jacqueline पर पानी की तरफ पैसा बहाया, उन पर करीब दस करोड़ रुपए खर्च किए, गोल्ड और डायमंड ज्वेलरी और ना जाने कितनी करोड़ों की चीज़ें भी दी थी। साथ ही साथ एक बिल्ली भी दी थी जिसकी कीमत नौ लाख रुपए थी। लेकिन अब बता दें कि दोनों के बीच तीन चार बार मुलाकात हो चुकी है। लेकिन आज जब फ़ोटोज़ वायरल हो रही है तब jacqueline fernandez का कहना है कि उन्होंने मुझको भी फंसाया था, मेरे साथ उनका ऐसा कुछ खास रिलेशनशिप नहीं था, लेकिन मैं इस वक्त मुसीबत में हूँ और आप लोग मेरी मदद करें। ये सारी जानकारी सुनकर आपको क्या लगा है, आपके क्या राय है, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए next nine life.